तो गाइज आज हम बनाएंगे aloo katli ki sabji. ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसे आप एक बार मेहमानों को बना कर देंगे तो मेहमान भी आपके तारीफ़ करते बिल्कुल भी नहीं थकेंगे। तो hello guys, welcome to my channel Reetu ki duniya, हर हर महादेव। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गैस ऑन करेंगे और गैस पर रखेंगे एक पैन, उसमें डाल देंगे हम तेल। ये मैंने सरसों का तेल लिया है। साथ इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और चार से पाँच लाल साबुत वाली मिर्च होती है वो डाल देंगे। इसे जीरे को हम अच्छे से भून लेंगे। साथ ही इसमें हम एक बड़ी कटी हुई प्याज डाल देंगे। अब हमें क्या करना है, प्याज को अच्छे से भूनना है। जितना हम प्याज को अच्छे से भूनेंगे और जितनी हमारी प्याज का जो कलर है ब्राउन होगा, उतना ही हमारे खाने की सब्जी में बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आएगा। तो देखिए प्याज जो है हमारी अच्छे से भुन के तैयार हो गई है। तो अब इसमें हम एक टमाटर डाल देंगे। ये मैंने टमाटर को पहले ही बारीक काट लिया था। अब इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच और आधा चम्मच डाल देंगे हल्दी। साथ इसमें नमक हम स्वाद अनुसार डाल देंगे और साथ ही अब इसमें हम एक चुटकी हींग डाल देंगे और अब इसे हम अच्छे से चला लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो इसे पानी डालने के बाद अब इसे हमें ढक्कन से ढक देना है या कोई प्लेट हो उससे पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ देना है, जिससे कि हमारा जो मसाला अच्छे से पक जाए। इसे हमें पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ देना है। तो देखिए पाँच मिनट हो गए। तो अब हम सब्जी को देख लेते हैं। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया और मसाला हमारा एकदम परफेक्ट तरीके से पक के तैयार हो गया। तो ये देखिए मैंने दो आलू लिए थे जिनको मैंने बारीक बारीक स्लाइस कर लिया है। हमें इन्हें बारीक बारीक ही रखना होगा, ज़्यादा बारीक भी नहीं करना और मोटा भी नहीं रखना, नहीं तो हमारे जो सब्जी है वो अच्छी नहीं बनेगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने बारीक बारीक स्लाइस करने के बाद इन्हें अच्छे से धो लिया दो से तीन बार। दो से तीन बार पानी में धोने के बाद अब इन्हें हम एक छलनी में निकाल के अब इसे हम अपनी जो मसाला है यानी ग्रेवी है उसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे, यानी जो मसाला है आलू में अच्छे से लग जाए। यकीन मानिए गाइस, आपने एक बार ये सब्जी बनाकर खा ली ना तो आप तो इस सब्जी के दीवाने हो जाएंगे। तो देखिए अब इसे हम पाँच मिनट के लिए दोबारा से ढक देंगे। तो देखिए पाँच मिनट हो गए और हमारी जो सब्जी है कितनी ज़्यादा अच्छी बनी है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगी। जितनी आपको देखने में अच्छी लग रही है ना, कितना अच्छा कलर है, तो इतनी ज़्यादा खाने में अच्छी लगेगी। अब इसमें हम एक चौथाई चम्मच डाल देंगे सब्जी मसाला और साथ ही डाल देंगे इसमें कसूरी मेथी। कसूरी मेथी क्या है, ये कसूरी मेथी जो है धनिया का भी काम करती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट बढ़ा देती है। तो देखिए अब इसे हम अच्छे से चला लेंगे और गैस को कर देंगे हम ऑफ। तो चलिए अब इसे हम सर्व करते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी हमारी जो aloo katli ki sabji बन के तैयार हो गई। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले Reetu ki duniya को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए हर हर महादेव।